अगर आपकी एज 18 साल हो चुकी है और आपने अभी तक अपने voter id card के लिए अप्लाई नहीं किया है तो अब voter id card बनाने का प्रोसेस पहले से काफ़ी ज़्यादा आसान हो चुका है। पहले जहां एक new voter id card को बनाने के लिए चार से छः महीने का टाइम लग जाता था, अब एक महीने में ही आपका new voter id card बन जाता है। सो इस video में मैं आपको mobile से voter id card बनाने का कंप्लीट लेटेस्ट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों voter id card apply करने के लिए आपको वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से एंड उसके बाद आपको सिंपल इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद वोटर हेल्पलाइन की एप्लीकेशन आपके सामने ओपन हो जाएगी एंड उसके बाद आपको डिस्क्लेमर देखने को मिलेगा, इसे आप रीड भी कर सकते हैं एंड आपको यहाँ पे I agree के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको अपनी लैंग्वेज चूज़ कर लेनी है, हिंदी और इंग्लिश। हम यहाँ पे इंग्लिश को सेलेक्ट करेंगे, गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Then उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे आपको वोटर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है एंड वोटर सर्विसेज में आपको new voter registration form C के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको new voter registration residing in India के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे let start के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको अपना वही मोबाइल नंबर एंटर करना है जो कि आप फ्यूचर में यूज़ करने वाले हैं एंड जो भी आप अपने वोटर आईडी के साथ लिंक करेंगे, आपको सिंपल अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक वन टाइम पासवर्ड जाएगा, ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज पे आपसे पूछा जाएगा are you applying for the voter ID first time. अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे वोटर आईडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे येस करना है, अदरवाइज़ आपको नो करना है। हम यहाँ पे फर्स्ट टाइम वोटर आईडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हम यहाँ पे येस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद नेक्स्ट करेंगे and are you citizen of India, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे। फर्स्ट है yes an Indian citizen residing in India, second है yes an Indian citizen residing outside India. तो यहाँ पे जो है आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो है आपको अपनी डिटेल्स यहाँ पे सबमिट करनी है। आपको यहाँ पे अपनी स्टेट यूटी सेलेक्ट करनी है। आपको सिंपल सेलेक्ट स्टेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपनी स्टेट सेलेक्ट कर लेनी है। अगर आपकी यूटी है यूटी सेलेक्ट कर लीजिए। Then उसके बाद आपको असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी देखने को मिलेगी, आपको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। आपको डेट ऑफ बर्थ के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको select date of birth document का ऑप्शन मिलेगा। आपको टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स देखने को मिल जाएंगे जिन पे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ होती है। आपको यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। हम यहाँ पे आधार कार्ड को सेलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे आपको अपलोड योर रेलिवेंट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो जो भी आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, Indian passport, आपको उसी का फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करना है। जो भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड करेंगे उसका फॉर्मेट आपको नीचे बता दिया गया है। वो फ़ोटो जो है J P E G, J P G होना चाहिए एंड मैक्सिमम टू एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपको सिंपल अपलोड करने के लिए अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन उसके बाद आपको गैलरी का ऑप्शन मिलेगा, कैमरा का ऑप्शन मिलेगा। आप कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। हमने यहाँ पे ऑलरेडी की हुई है। हम गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इसे परमिशंस दे देंगे, एलो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आप उसे क्रॉप भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेट करने के बाद टिक के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपका जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पे नीचे अटैच हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी एज 21 ईयर से ज़्यादा है तो आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे एज डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा जो कि आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपकी एज 18 से 21 इयर्स के बीच में है तो आपको एज डिक्लेरेशन का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। सो यहाँ पे जो है हमारे केस में 21 ईयर से ज़्यादा एज है तो हमें यहाँ पे एज डिक्लेरेशन का फॉर्म जो है वो यहाँ पे सबमिट करना होगा। फॉर्म सबमिट करने के लिए हमें पहले इसका एज डिक्लेरेशन फॉर्म डाउनलोड करना पड़ता है। हम simple download age declaration form के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड इसे यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे और इसे ओपन करेंगे। आपको इस तरीके का एज डिक्लेरेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नेम एंटर करना है। उसके बाद आप यहाँ पे अपने फादर का नेम एंटर कर दीजिए। उसके बाद आपको अपना रेजिडेंस ऑफ एड्रेस जो है यहाँ पे एंटर करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंसी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है एंड उसके बाद आपको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी यहाँ पे लिखनी है एंड उसके बाद आपको अपने सिग्नेचर यहाँ पे कर देने हैं एंड प्लेस एंटर करना है और डेट एंटर कर देनी है। देन उसके बाद जो है आपको इसका एक फ़ोटो क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको सिंपल उसे अपलोड करना है। इस डिक्लेरेशन फॉर्म का भी जो फॉर्मेट है वो सेम है, जो कि होना चाहिए J P E G, J P G और मैक्सिमम टू एम बी से नहीं होना चाहिए उसका साइज़। तो यहाँ पे अपलोड करने के लिए सिंपल आपको अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपना एज डिक्लेरेशन फॉर्म सेलेक्ट कर लेना है।
और यहाँ पे आपको टिक करना है एंड उसके बाद आपका एज डिक्लेरेशन यहाँ पे अटैच हो जाएगा। दोस्तों मैं आपको फिर से बता दूं कि अगर आपकी एज 21 ईयर से ज़्यादा हो चुकी है तभी आपको एज डिक्लेरेशन का फॉर्म फिल करना है एंड यहाँ पे अपलोड करना है। अगर आपकी 21 ईयर से कम की एज है तो आपको यहाँ पे एज डिक्लेरेशन फॉर्म सबमिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको यहाँ पे इतना ही फॉर्म भरना है एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपको देखने को मिलेगा please enter your personal particulars. आपको यहाँ पे अपनी पिक्चर जो है वो अपलोड करनी है। यहाँ पे जो भी फ़ोटो आप अपलोड करेंगे वही आपके voter id card पे आपको देखने को मिलेगी। सो, यहाँ पे जो आपकी फ़ोटो का फॉर्मेट है वो यहाँ पे है J P E G P N G में होनी चाहिए एंड उसका जो मैक्सिमम साइज़ है वो 200 के बी होना चाहिए। तो यहाँ पे अपलोड करने के लिए सिंपल अपलोड पिक्चर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करके आप उसे क्लिक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद आपको टिक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो जैसे ही आपकी प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी, सो यहाँ पे जो है आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद आपको अपना नेम यहाँ पे एंटर करना है। एंटर योर नेम में फुल नेम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे ही आप अपना नेम यहाँ पे एंटर करेंगे तो आपको नीचे यहाँ पे आपकी रीजनल लैंग्वेज में आपका नेम देखने को मिल जाएगा। अगर आपकी रीजनल लैंग्वेज हिंदी में है तो आपके यहाँ पे हिंदी में नेम आ जाएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको अपना सरनेम एंटर करना है अगर आपका कोई भी सरनेम है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पे जो है आपको मोबाइल नंबर आपका देखने को मिल जाएगा जो कि ऑलरेडी यहाँ पे आ जाएगा जो स्टार्टिंग में आपने एंटर किया होगा। देन उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देनी है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको डिसेबिलिटी इफ ऑप्शनल का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप एक डिसेबिलिटी पर्सन हैं तो आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे लोकोमोटिव का, विजुअल का, डीफ एंड डम का एंड अदर का। अगर आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है, तो आपको सिंपल यहाँ पे इसको किसी को भी टिक नहीं करना है। आपको सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन नेक्स्ट पेज पे आपको देखने को मिलेगा enter the name of relative. यहाँ पे आपको अपने रिलेटिव का नेम एंटर करना है, जैसे कि आप अपने फादर मदर का नेम एंटर कर सकते हैं। एंड उसके साथ अगर आप एक लड़की हैं, आपकी मैरिज हो चुकी है, तो आप अपने हस्बैंड का भी नेम एंटर कर सकती हैं। हम यहाँ पे सिंपल अपने फादर मदर में से किसी का नेम एंटर करेंगे एंड आपकी रीजनल लैंग्वेज में ऑटोमेटिकली नेम नीचे भी यहाँ पे फिल हो जाएगा। एंड उसके बाद आपको रिलेटिव एपिक नंबर का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपने जिसका भी नेम एंटर किया है अपने रिलेटिव का, उनका यहाँ पे voter id card होगा, जैसे कि आपके फादर या फिर मदर का, तो आपको उनके वोटर आईडी का नंबर जो है यहाँ पे एंटर कर देना है अगर उनको इशू हुआ है। एपिक नंबर एंटर करने के बाद आपको रिलेशन टाइप को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जैसे कि फादर, मदर या फिर अदर। हम यहाँ पे मदर को सेलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पेज पे आपको एंटर your current address का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे हाउस नंबर एंटर करना है एंड उसके बाद अपनी स्ट्रीट एंड उसके बाद टाउन विलेज। तो यहाँ पे जो है आपको हाउस नंबर आपके फादर मदर का जो voter id card होगा आपको उस पर जो है हाउस नंबर देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना हाउस नंबर एंटर कर लेना है एंड उसके बाद आपको अपनी स्ट्रीट एरिया लोकेलिटी जो है वो यहाँ पे एंटर करनी है एंड उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको टाउन विलेज का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहाँ पे अपना टाउन या फिर विलेज है जो भी है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है एंड उसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस यहाँ पे एंटर करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पिन कोड एंटर करना है। आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वो आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए एंड उसके बाद आपको अपने एरिया टाइप को यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि वो सिटी है, टाउन है या फिर विलेज है। हम यहाँ पे टाउन को सेलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद आपकी स्टेट एंड यूटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट जो है वो सेलेक्ट करनी है एंड उसके बाद आपको अपनी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी सेलेक्ट करनी है। आपको सेलेक्ट असेंबली के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपने एरिया के असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी को सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट your address proof का ऑप्शन पूछा जाएगा। तो यहाँ पे आपको टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि Indian passport, water bill, electricity bill, gas connection and और भी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं जैसे कि राशन कार्ड। तो हम यहाँ पे राशन कार्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड करना है, जो भी आप ऊपर सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमने राशन कार्ड को सेलेक्ट किया है, हम राशन कार्ड को अपलोड करेंगे तो सिंपल हमें यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद हमें गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे हम राशन कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे इसे टिक करेंगे। सो यहाँ पे आपका जो डॉक्यूमेंट है यानी कि राशन कार्ड वो यहाँ पे अटैच हो जाएगा। देन उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सेलेक्ट डेट का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि आप जिस भी एड्रेस पे रह रहे हैं, जो आपने अभी एड्रेस एंटर किया है तो उस एड्रेस पे आप कितने टाइम से रह रहे हैं वो टाइम जो है आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको नेम ऑफ द एप्लीकेंट में अपना नेम जो है वो एंटर कर देना है एंड उसके बाद आपको प्लेस में अपने प्लेस को एंटर कर देना है और उसके बाद आपको डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो आपका फॉर्म जो है वो आपको यहाँ पे प्रीव्यू में देखने को मिल जाएगा। आपकी सारी की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे एक बार चेक कर लेनी है। अगर आपकी सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे करेक्ट है और आप अपनी डिटेल्स को यहाँ पे चेक कर चुके हैं तो यहाँ पे आपको नीचे कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
एंड उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। एंड आपको यहाँ पे रेफरेंस आईडी भी देखने को मिल जाएगी। तो आपको अपनी रेफरेंस आईडी को यहाँ पे कहीं पे नोट डाउन करके रख लेना है या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देन उसके बाद जो है आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आप यहाँ पे होम पेज पे आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आपको अपना वोटर आईडी का एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपसे यहाँ पे रेफरेंस आईडी पूछी जाएगी। तो सिंपल यहाँ पे आपको अपनी रेफरेंस आईडी एंटर करनी है। रेफरेंस आईडी एंटर करने के बाद आपको ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो, आपको यहाँ पे आपका ट्रैकिंग स्टेटस देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा first name, last name and state and form type हमें देखने को मिल जाएगा। एंड उसके बाद जो है हमें यहाँ पे सबमिट देखने को मिल जाएगा कि इस डेट को हमने अपना फॉर्म सबमिट किया था एंड इतने टाइम पे किया था। एंड उसी के साथ यहाँ पे जो नेक्स्ट स्टेप है वो है बीएलओ अपॉइंट होगा और यहाँ पे हमारे फॉर्म को जो है वो चेक करेगा एंड उसके बाद जो है फील्ड वेरीफाइड होगा एंड उसके बाद जो है वो एक्सेप्ट होता है या फिर रिजेक्ट होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों हमने अपना पूरा का पूरा फॉर्म सही तरीके से सबमिट कर दिया है। सो अब यहाँ पे हमें इस प्रोसेस को देखना है कि हमारा जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट होता है या फिर रिजेक्ट होता है। तो दोस्तों जैसे ही हमारे यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाएगा तो उसके वन मंथ के अंदर अंदर जो है आपके घर तक आपका voter id card आपको डिलीवर हो जाएगा। सो दोस्तों इस तरीके से आप अपने new voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आई होप कि इस video में आपको complete process समझ में आ गया होगा। video अगर आपको अच्छी लगी हो तो video को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और इंटरेस्टिंग video के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.